आज हम बनाएंगे बैंगन की भरते की रेसिपी। बैंगन ऐसी सब्जी है जिसे कई तरह से बनाया जाते हैं। अगर आपको अब तक सिर्फ एक ही तरह के बैंगन खाए हैं तो आप इसे बनाने की अलग-अलग रेसिपी भी जान लें। जब बैंगन को भून कर बनाया जाता है तो इसे बैंगन के भरता कहते हैं। सर्दी के मौसम में बैंगन की भरता के साथ अगर आपको गर्मा-गर्म रोटी मिल जाए तो आपकी भूख अपने आप ही बढ़ जाती है। बैंगन की भरता बनाने के लिए सबसे पहले आप इसे अच्छी तरह से धो लें और इसे चारों तरफ से तेल लगा दें। बैंगन अच्छी तरह से हर तरफ से भून जाना चाहिए, तभी जाकर स्वाद आएगा। बैंगन को बार-बार घुमाते रहिए, तभी जाके हर तरफ से भून जाए। बैंगन को तब तक भूनना है जब तक कि उसके ऊपर की परत सिमटने न लगे। अब इसे नॉर्मल पानी में डालकर ठंडा होने के लिए छोड़ दें। देन ठंडा होने के बाद उसका छिलका निकाल दें और एक बाउल में डालकर चेक करें कि कीड़ा है कि नहीं। अब एक पैन में तेल डाल दें। जब तेल गर्म हो जाए उसमें cumin seed, mustard seed and सौंफ डाल दें। तब उसमें बारीक कटा हुआ प्याज और हरी मिर्ची डाल दें और भून लें। प्याज हल्का सा भूरा होने के बाद कुछ कटा हुआ टमाटर और बॉयल आलू डाल दें। देन अच्छी तरह मिक्स करने के बाद भून लें। टमाटर को गलने तक पकाएं। देन टर्मरिक पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक डालिए और अच्छी तरह मिक्स कर दें। देन रोस्टेड किया ब्रिंजल डालें और उसे भी अच्छी तरह मिक्स कर दें। इसे कम गैस में तब तक भुनें जब तक कि उसके ऊपर से तेल अलग ना हो जाए। अब रेड चिली डालकर अच्छी तरह मिलाएं। बैंगन मिलाने के बाद इसके ऊपर से गरम मसाला डाल दें और मिक्स कर दें। इसे लो फ्लेम में टेन टू ट्वेल्व मिनट तक भुनें है कि उसे बीच-बीच में आप हिलाती रहे, नहीं तो भरता नीचे लग जाएगा। आप देखेंगे कि थोड़ी देर के बाद लो फ्लेम में भुनने से बैंगन की रंग बदल जाएगा और उसका स्वाद भी बढ़ जाएगा।
फोर मिनट के बाद baingan ka bharta बनकर तैयार है। गैस बंद कर दीजिए और भरते को प्लेट में निकाल लीजिए।
गर्मा गर्म baingan ka bharta पराठे, चपाती या नन किसी के साथ भी परोस सकते हैं। ये baingan ka bharta दो या तीन सदस्यों के लिए पर्याप्त है। Thank you watching video.